बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का टॉपिक है thermodynamic state वेरिएबल्स। इसको समझने के लिए एक एग्जांपल से कहानी शुरू करते हैं कि एक इंसान है, उसकी बॉडी एक सिस्टम है, तो उसकी एक मेडिकल स्टेट होती है। मेडिकल स्टेट को डिफ़ाइन करने वाले बहुत सारे वेरिएबल्स हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल टेम्परेचर है इंसान का, उसका ब्लड प्रेशर है, वो कम ज़्यादा हो तो उसकी स्टेट बदल जाती है ना। इस तरह अगर टेम्परेचर 98 डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर नीचे हो जाए तो आप कहते हैं बुखार चढ़ गया है, या ब्लड प्रेशर कोई कम ज़्यादा हो जाए तो वो उस उस सिस्टम की मेडिकल स्टेट को ये पैरामीटर्स जो हैं ये बदल देते हैं, तो इन्हें कहेंगे मेडिकल स्टेट वेरिएबल। इसी तरह आपके पास ये कोई सिस्टम है, फॉर एग्ज़ाम्पल आपने यहाँ ये एक सिलेंडर रखा हुआ है और उसके ऊपर ये पिस्टन लगा हुआ है, तो इसके अंदर गैस है, ये आपका एक सिस्टम है। तो कुछ ऐसे वेरिएबल हैं जो इसकी thermodynamic state को डिफ़ाइन करते हैं, और वो कौन-कौन से हैं यकीनन आपको पता होगा। थोड़ा बहुत प्रेशर है, वॉल्यूम है, टेम्परेचर है, इंटरनल एनर्जी है, उसके बाद जो है वो एंट्रोपी है, उसके बाद क्या है एंट्रोपी, उसके बाद है एंथैल्पी, उसके बाद है हेल्महोल्ट्ज़ फ्री एनर्जी, उसके बाद है गिब्स फ्री एनर्जी। ये कितने बने? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ, चार और चार आठ। प्रेशर इसका कम ज़्यादा हो तो इसकी thermodynamic state बदल जाएगी, वॉल्यूम कम ज़्यादा हो, temperature, internal energy, entropy, enthalpy, ये सारे वेरिएबल जो हैं ये इसके thermodynamic state पे अफेक्ट करते हैं। अब यहाँ आपको आप देख देखते होते हैं कि हीट कभी सिस्टम में हम एंटर करते हैं थोड़ी सी, तो ये इस पिस्टन को पीछे की तरफ पुश करती है, इसकी इंटरनल एनर्जी में थोड़ी चेंज आती है। तो यहाँ मेरा आपसे क्वेश्चन है कि क्या ये हीट भी thermodynamic state variable है? तो आप यकीनन कहेंगे कि अगर स्टेट वेरिएबल ये होती तो हम इधर इसमें इसमें यकीनन इसका ज़िक्र ज़िक्र करते हैं, लेकिन हमने इसका ज़िक्र इधर नहीं किया। तो इसका मतलब ये है कि ये स्टेट वेरिएबल नहीं है। क्यों ये स्टेट वेरिएबल नहीं है? स्टेट वेरिएबल होने के लिए एक तो सिस्टम के अंदर से उसका ताल्लुक होना चाहिए, उस वेरिएबल का। देखें ये प्रेशर है, ये गैस का अपना प्रेशर है, इसने पिस्टन को उठा के रखा हुआ है। वॉल्यूम है इस गैस का वॉल्यूम है, टेम्परेचर है इसका टेम्परेचर है अपना ज़ाती, इंटरनल एनर्जी है इसकी, इसके अंदर जो इंटरनल एनर्जी मौजूद है उसे कहेंगे। तो स्टेट वेरिएबल का ताल्लुक क्या होता है? सिस्टम के अंदर से होता है। ये हीट बाहर से कहीं से आ रही है, इसका मतलब है कि ये सिस्टम के अंदर से इसका ताल्लुक नहीं है। और जब ये सिस्टम के अंदर एंटर हो जाती है तो फिर ये उसकी इंटरनल इंटरनल एनर्जी में इजाफ़ा कर देती है, यानी फिर ये हीट नहीं रहती। जब ये सिस्टम के अंदर एंटर हो जाएगी तो ये उसकी इंटरनल एनर्जी में इजाफे का बायस बनेगी, तो ये इंटरनल एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगी। तो इसका मतलब है कि ये बाहर बाहर तो हीट है, जब ये सिस्टम के अंदर गई तो इंटरनल एनर्जी बन गई। इस वजह से ये thermodynamic state variable नहीं है। एक दो और बातें हैं जो स्टेट वेरिएबल के अंदर होनी चाहिए, और वो ये है कि उनकी जो चेंज होती है ना, मिसाल के तौर पर आप इसमें हीट डालते हैं तो शुरू में इसकी इंटरनल एनर्जी थी ये यू आई, और बाद में इंटरनल एनर्जी हो गई यू एफ। तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी जो है वो क्या होगी? U F minus U I. अगर ऐसा हो कि ये चेंज जो है ये डिपेंड करे सिर्फ फाइनल और इनिशियल वैल्यूज़ पे, तो उसको इंटर उसको thermodynamic state variable कहेंगे। यानी वो चेंज के दरमियान में रास्ता कौन सा इख्तियार हुआ है उसका यहाँ ज़िक्र नहीं है, उसका यहाँ ज़िक्र नहीं है। मसलन आपने कोई इंटरनल एनर्जी की ये स्टेट है, आपने बीच में हीट डाली, फिर वो यहाँ कहीं उसकी इंटरनल एनर्जी बढ़ गई, फिर और हीट डाली यहाँ बढ़ गई, फिर और हीट डाली वो यहाँ बढ़ गई, तो टोटल चेंज जो है वो ये नहीं, उसको कोई लेना देना नहीं कि बीच में कौन से मराहल तय हुए हैं, उसमें लेना देना सिर्फ ये है कि इनिशियल पोजीशन क्या थी और फाइनल पोजीशन क्या है। इसे मैथमेटिक्स की ज़ुबान में कहते हैं कि ये जो चेंज है उसे ज़ाहिर करते हैं डी से। तो फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ आपने जो हीट दी है वो डी क्यू है अगर, तो डी क्यू चूँकि ये क्यू जो है ये thermodynamic state variable नहीं है, इसलिए इसका ये जो डिफरेंशियल है ये एग्जैक्ट नहीं होगा। कैसे, ये हमें अभी पता चल जाएगा कि ये फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स आपको यकीनन पता होगा, ये जब हम हीट देते हैं तो वो थोड़ा सा इंटरनल एनर्जी में चेंज करती है, इजाफा करती है और कुछ जो है वो वर्क करती है। अब आप देखें कि अगर आप इसकी इंटीग्रेशन करना चाहते हैं तो इधर भी इंटीग्रेशन करें, इसकी इंटीग्रेशन पॉसिबल है और वो होगी यू, और वो फ्रॉम I to F अगर आप करते हैं तो वो आई टू एफ अगर आप यहाँ लगाते हैं तो ये हो जाएगी U F minus U I. लेकिन अगर आप इसकी integration from I to F करना चाहते हैं, ये जो वर्क है ये आपके इलम में है कि ये वर्क जो है ये किसके बराबर है, ये है पी डी वी के बराबर, आई टू एफ। अब आप बताएं कि क्या आप प्रेशर जो एक और वेरिएबल है और वॉल्यूम कोई और वेरिएबल है, क्या आप इनकी एक दूसरे के हिसाब से इंटीग्रेशन कर सकते हैं? दो डिफरेंट वेरिएबल्स की आप नहीं कर सकते। इसका मतलब है ये इंटीग्रेशन पॉसिबल नहीं है। तो अगर राइट साइड वाली सारी चीज़ों की इंटीग्रेशन पॉसिबल नहीं है तो फिर इसकी इंटीग्रेशन भी पॉसिबल नहीं है। तो इसका मतलब है ये जो डी क्यू डिफरेंशियल है ये एग्जैक्ट नहीं है। तो जो डिफरेंशियल एग्जैक्ट हो उसको, जिस वेरिएबल का डिफरेंशियल एग्जैक्ट हो उसे आप उसे आप वेरिएबल के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। जैसा कि ये इंटरनल एनर्जी का डिफरेंशियल जो है इसकी आपने फ़ौरन इंटीग्रेशन कर दी तो ये वेरिएबल जो है ये एग्जैक्ट है, ये डिफरेंशियल एग्जैक्ट है, तो इंटरनल एनर्जी को thermodynamic state variable होने का हक हासिल है, जबकि इसको नहीं है। इसको इसलिए नहीं है इस वजह से ये थर्मोडायनेमिक वर्क जो है इसकी इंटीग्रेशन पॉसिबल नहीं है, इसका डिफरेंशियल एग्जैक्ट नहीं है। चूँकि ये डिफरेंशियल एग्जैक्ट नहीं है तो non exact differential plus exact differential ये दोनों मिलके नॉन एग्जैक्ट डिफरेंशियल बनेंगे। तो इस वजह से आप देख रहे हैं कि हीट जो है वो thermodynamic state variable नहीं है, जबकि ये स्टेट वेरिएबल है, ये भी नहीं है। और ये आठ स्टेट वेरिएबल थर्मोडायनेमिक जो हैं वो आपके सामने इस आपको बताया गया है। और स्टेट वेरिएबल में खूबियाँ क्या होनी चाहिए? खूबियाँ ये होनी चाहिए कि इनके डिफरेंशियल एग्जैक्ट होने चाहिए, इनका सिस्टम के अपने अंदर से ताल्लुक़ होना चाहिए, सिस्टम के बाहर वाली चीज़ जो है वो स्टेट वेरिएबल नहीं हो सकती। जैसा कि एग्जांपल है कि हीट, हीट सिस्टम से बाहर होती है। तो ये था thermodynamic state variable.